जी अस्सलाम वालेकुम, welcome to Pakistan stocknetis. चलते हैं जी और देखते हैं कि आज कौन से ऐसे शेयर्स हैं जो कि अच्छे लेवल्स पर हमें नज़र आ रहे हैं और मुमकिना तौर पर कल अगर उसमें बाइंग की जाए या आने वाले दिनों में अगर उनको कंसीडर किया जाए तो उनसे एक अच्छा प्रॉफिट जो है वो जनरेट किया जा सकता है। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है जी। अगर आप हमारे साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप फरमाइए। हमारी दो सर्विसेज हैं, बेसिक और इनहेंस। इन इनहेंस सर्विस में अभी हम मज़ीद क्लाइंट्स नहीं ले रहे, लेकिन अगर आप बेसिक सर्विस में हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप फरमाइए। आगे चलते हैं जी और देखते हैं कि क्या पोजीशन रही। आज 270 पॉइंट्स जो हैं वो नीचे रहे, सॉरी 270 कंपनीज नीचे रहीं और 77 रहीं ऊपर। सबसे पहले जायज़ा लेते हैं ऑटोमोबाइल असेंबलर्स का। देखिए अलगाजी ट्रैक्टर जो है ये एक अच्छा शेयर है, लेकिन ये ट्रेडर्स के लिए नहीं है कि अगर आप ये समझें कि आज हम इसको खरीदें और फिर बेच दें, ऐसा नहीं है। इसमें शायद आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़े, लेकिन अगर 335 ही इसके अराउंड मिले तो अच्छा शेयर है, इसको कंसीडर करना चाहिए। आ, उसके बाद गंधारों शंधारों को अभी मार पड़ रही है, मेरा ख्याल है अभी इनसे थोड़ा दूर रहना चाहिए। साजगार, साजगार का जो है ये अच्छा लेवल है, अगर 105 के आगे पीछे मिले तो देन इसमें जो है वो हमें थोड़ा सा हिलजुल करनी चाहिए। ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें, लोड्स अच्छा शेयर है। आ, हमारी रिकमेंडेशन जो है इसकी पाँच रुपये की, पंद्रह रुपये की थी और आज इसने पंद्रह रुपये पाँच पैसे लगाए, जो कि अच्छे हैं। अगर किसी ने बाय कर रखा है तो पंद्रह रुपये गुड है इसके लिए। सोलह सत्रह तक जाने के इसके चांसेस होते हैं। बहरहाल अगर आप ज़्यादा ना भी देखें तो पाँच सात परसेंट तो बड़ा इजीली ये आपको दे सकता है। उसके बाद केबल एंड इलेक्ट्रिकल गुड्स की बात करें तो वेव्स में से आज निकले हैं अठारह पैसे और पेल में से निकले हैं पिचहत्तर पैसे। दोनों में बहुत फ़र्क है कि वेव्स अपनी जगह पर स्टेबल रहने की कोशिश कर रहा है, लेकिन पेल में से लगातार पैसे निकल रहे हैं। और मेरा ये ख्याल है कि इनके दरमियान जो फ़र्क है वो शायद तीन से चार रुपये का रह जाएगा। अगर ऐसी सूरत हाल में सिचुएशन आपको नज़र आए तो देन पेल को कंसिडर किया जा सकता है कोई बाईस रुपये के ऊपर। सीमेंट सेक्टर की बात करें, अटक सीमेंट में से पाँच रुपये चौंसठ पैसे निकले हैं। डीजी खान में से चार रुपये निकले हैं। यार ये देखिए, ये जो अभी कल परसों एक लिस्ट घूम रही थी कि पता नहीं किस इंटरेस्ट रेट के बढ़ने की वजह से इन इन <clears throat> शेयर्स के ऊपर बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा, और यार जो पढ़ना था वो पड़ गया, ठीक है ना। लेट्स मूव फॉरवर्ड नाउ। अब नई प्लानिंग करनी करनी चाहिए, बजाय इसके कि हम इस चीज़ का इंतज़ार करें कि कोई और प्लानिंग करे। अपनी प्लानिंग खुद करनी पड़ेगी। अपने पोर्टफोलियो का जायज़ा लीजिए और उसमें कोई थोड़ा सा उतार चढ़ाव कीजिए। अटक सीमेंट जो है एक सौ बाईस रुपये पर अच्छा है, बल्कि बहुत अच्छा है। आगे चलें जी, पाइनियर है नहीं, अभी नहीं। केमिकल सेक्टर की बात करें तो केमिकल सेक्टर में चीज़ें ऊपर की नीचे हुई हुई हैं, लेकिन बहरहाल डेस्कॉन ऑक्सीकेम जो है आ, ये काफ़ी अरसे से बाईस रुपये से तकरीबन तकरीबन कोई छब्बीस रुपए के दरमियान की मूव दे रहा है। आज भी इसने तेईस रुपये पैंतीस पैसे का लो लगाया, लेकिन इसकी रिकवरी बहुत अच्छी हुई। अगर ये दोबारा जो है वो अगर तेईस रुपए के आगे पीछे मिले तो मेरा ख्याल है कि इसको कंसीडर करना चाहिए। आगे चलते हैं जी और बात करते हैं लोटे केमिकल की। चौदह रुपए पर बुरा नहीं है, इसको करंट पर भी बाय किया जा सकता है। अब ये देखिए आज सीधी सीधी सी बातें हो रही हैं, लेकिन ये रिकमेंडेशन नहीं है, ये मैं सिर्फ अपनी एक राय दे रहा हूँ। आपने जब अपने पोर्टफोलियो की मैनेजमेंट करनी है तो आपने ये देखना है कि आपके पास पैसे कितने हैं, उसके मुताबिक आपने बाइंग करनी है। मुझे अगर आज मौका मिला तो मैं इंशाल्लाह इस चीज़ के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा कि आपने पोर्टफोलियो के अंदर जब शेयर्स बाय करने हैं तो उसका क्या तरीका होना चाहिए, और एक वीडियो इंशाल्लाह मैं इस चीज़ के ऊपर भी बनाऊंगा कि शेयर्स के अंदर जो सेंटीमेंट लगा होता है ना आपका, जो शेयर्स के ऊपर जाने से आपका ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे होता है, इससे ज़रा परहेज करें, इससे परहेज फरमाइए। अगर आपका ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे होता है शेयर की प्राइस के साथ तो ये बिजनेस आपके लिए अच्छा नहीं है। कमर्शियल बैंक्स की बात करें, बैंक्स में बीओपी ने आज हाई लगाया आठ रुपये पचानवे पैसे का, देन अगेन वापस ही आठ रुपये पैंसठ पैसे पर क्लोजिंग है। साढ़े आठ पर यह बुरा शेयर नहीं है। बैंक इस्लामी एक वक्त में तो लग रहा था कि शायद पता नहीं ये आसमान पे चला जाएगा <laughs> लेकिन रास्ते में से किसी ने इसकी टांग खींच ली है। एमसीबी बहुत अच्छा था, 160 पर चला गया था, देन वापस 156 पर वापस आ गया है और इसमें से चार तकरीबन साढ़े तीन चार रुपए निकले हैं। ये कोई अच्छा साइन नहीं है। चलें, जिनके पास था उन्होंने प्रॉफिट टेकिंग वगैरह कर ली होगी, बाय बैक कर लीजिएगा 150 के आगे पीछे। आगे चलते हैं। ये ऐसी चीज बातें ना थोड़ी सी आहिस्ता आहिस्ता भी करनी चाहिए ना, सारे सुनना ना लें। आगे चलें जी, इंजीनियरिंग सेक्टर की बात करें, क्रेसेंट स्टील जो है ये अच्छा शेयर है, पैंतालीस पर बुरा नहीं है। आगे चले, इत्तफाक तेरह रुपये ते, तेरह रुपये से तेरह रुपये पचास पैसे भी बुरा नहीं है, यानी कि इसका मतलब ये है कि करंट लेवल पर भी ये अच्छा है और अगर नीचे जाएगा तो तेरह तक जाएगा, वहां पर इसको मजीद कंसिडर किया जा सकता है। फर्टिलाइजर सेक्टर की बात करें, अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है या किसी को चाहिए या कोई गौर फरमाना चाह रहा है तो एंग्रो कॉरपोरेशन 278। आगे चलें जी, फूड सेक्टर की बात करें, अल शहीर नीचे गया। अल शहीर के बारे में हमारी ये राय थी कि तेरह रुपये पचास पैसे पर भी बुरा नहीं है, लेकिन वो तेरह रुपये तेरह पैसे लगा के और क्लोजिंग इसकी पॉजिटिव में हुई है। और एक चीज़ ये ज़रूर याद रखिएगा कि फौजी फूड जो है, अब मैं ज़रा इसको दोबारा फिर रिलेट करता चलूँ कि अल शहीर को जो ये कल भी मैंने बात की थी, जो मीट की एक्सपोर्ट का ऑर्डर मिला है सर, उसमें से हिस्सा लिए बगैर इसकी एक्सपोर्ट नहीं होगी। फौजी फूड का राइट अगेन एक रुपये पचास पैसे और फौजी फूड बजाते खुद ग्यारह रुपये पचास पैसे। आगे चलें, जिन्होंने एवरेज करनी है, जो कुछ भी करना है वो अपने अपने पोर्टफोलियो के मुताबिक इसको देखें कि उन्होंने क्या करना है। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं कि जिनको सारा कुछ भी बता दिया जाए कि सर ये करना है, ऐसे करना है, वो फिर भी फंस जाते हैं और उनको नहीं समझ लगती कि क्या करना है। तो बहरहाल जो भी है अपना डिसीजंस वो आप खुद फरमाइए, पैसा आपका है और आप ही ने नफ़ा नुकसान बर्दाश्त करना है। ग्लास एंड सिरामिक्स को छोड़ दें, इंश्योरेंस की को भी छोड़ दें। आज इन्वेस्टमेंट बैंक्स में बात करें तो सेवन एट सिक्स चला गया ऊपर उनतीस पैसे, चले अच्छी बात है। ये आज सुबह मैंने <laughs> रिकमेंड किया था कि जिसने ले ला ले ले, क्योंकि लास्ट डे की क्लोजिंग इसकी बड़ी अच्छी थी। आ, आगे चलें जी, एफ एन ई एल नहीं, आगे चलें, मिसलेनियस की बात करें तो नहीं यार अभी, हाँ सिद्दीक टिन प्लेट बारह रुपए तक की हमारी इसकी थी कि बारह रुपए लगा सकता है, तो बारह इसने दिए हैं लगा। आ, मैं आपको याद होगा कि जिन दिनों ये सोलह सत्रह अठारह रुपए पर भी ट्रेड कर रहा था, उन दिनों भी मेरी ये राय थी कि सिद्दीक टिन प्लेट जो है सर ये दस बारह रुपए वाला शेयर है, और दस भी और बारह भी, तो पहला लेवल भी आपको पता लग गया, दूसरा भी लग गया। अब इसके मुताबिक आप देख लीजिए क्या अगर किसी ने इंटरेस्ट लेना हो। ओजीडीसीएल की बात करें, अगेन जिन्होंने लॉन्ग ड्राइव करनी है वो आहिस्ता आहिस्ता खरीदिए।
आज सुना वैसे किसी का पाकिस्तान पेट्रोलियम का जो है वो स्टॉप लॉस हिट हुआ है। स्टॉप लॉस ना लगाया करें, स्टॉप लॉस उस वक्त लगाया करें जिस वक्त आप लोगों ने डे ट्रेड करना हो। अगर आपने लॉन्ग ट्रेड करनी हो ना तो फिर स्टॉप लॉस ना लगाया करें और सारा पैसा एक शेयर के अंदर ना झोंका करें, उसकी पार्टीशन किया करें। फिर अब देखिए यार, ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे वीडियो बनाएंगे पूरी, नहीं तो फिर यहीं पे मज़ा जो है ना वो उसका ख़राब हो जाएगा। Oil and gas marketing companies की बात करें, पीएसओ अच्छे शेयर पर है, अच्छे लेवल पर है, एक सौ अठहत्तर रुपये बुरा लेवल नहीं है। पेपर एंड बोर्ड की बात करें, नहीं अभी नहीं। फार्मास्यूटिकल में एजीपी को सौ रुपये पर देखा जा सकता है। पावर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, के इलेक्ट्रिक तीन रुपये पच्चीस पैसे एक अच्छा लेवल है इसका, तीन रुपये बीस से पच्चीस पैसे पर, और फिर तीन साठ तीन पैंसठ पे बंदा निकल जाए, फिर भी टेन परसेंट प्रॉफिट बनता है। रिफाइनरीज की बात करें, रिफाइनरीज में बाइको साढ़े छः रुपये बहुत अच्छा लेवल था, आज हमने रिकमेंड भी किया, अब पता नहीं किसी ने बाय किया या नहीं। छः रुपये उनचास पैसे लगाए और देन क्लोजिंग हुई उसकी छः रुपये तिरासी पैसे पर। आ, पाकिस्तान रिफाइनरी की निस्बत बाइको का रिवर्सल आज बहुत अच्छा रहा, वो इसलिए कि लो जो लगाया आ, पाकिस्तान रिफाइनरी ने वो लगाया चौदह रुपये तकरीबन चौदह रुपये अठावन पैसे का, और क्लोजिंग उसने दी चौदह रुपये पैंसठ पैसे की। ये इन चीज़ों के ऊपर ज़रूर गौर किया करें। दरमियान में जो फर्क पड़ा वो पड़ा सिर्फ सात पैसे का, और शेयर कितने का है, पंद्रह रुपए का। बाइको ने बाइको ने लो लगाया छह रुपए उनचास पैसे का और बाइको ने क्लोजिंग दी छह रुपए तिरासी पैसे की। दैट्स क्वाइट डिफी, वो क्या कहते हैं जी, क्वाइट सिग्निफिकेंट। इसको देखें आप, अगर किसी ने साढ़े छह रुपए पर बाय किया है और अगर कल जो है ये सात रुपए पर बेच देते हैं तो दैट्स अ गुड प्रॉफिट। सुगर को छोड़ दें जी। टेक्नोलॉजी की बात करें, हम नेटवर्क में हमारा काफ़ी अरसे से, बल्कि काफ़ी अरसा तो नहीं कहा जा सकता, काफ़ी दिनों से हमारी ये कैलकुलेशन थी कि सिक्स पॉइंट फाइव ज़ीरो, छः रुपये पचास पैसे इसका अच्छा लेवल है, और आज इसने लगाया छः रुपये और सैंतालीस पैसे, लेकिन क्लोजिंग इसने जो दी है वो छः रुपये छियासठ पैसे की है। इसकी भी क्लोजिंग अच्छी है, बाइको की भी क्लोजिंग अच्छी है साढ़े छः रुपये से ऊपर की, और हम नेटवर्क की भी। हालांकि आपको पता है कि टेक्नोलॉजी सेक्टर में हम नेटवर्क में हम बहुत कम काम करते हैं, लेकिन उस वक्त काम करते हैं कि जिस वक्त जिस चीज़ पर जिस लेवल पर अगर हमें वो चीज़ मिले हम उसको कैलकुलेट करें, उस लेवल पर आएगी तो बाय करेंगे, नहीं आएगी तो नहीं करेंगे। तो बहरहाल मेरा ख्याल है आज दोस्तों ने खरीदा होगा साढ़े छः रुपये पर ये।
अच्छा शेयर है, सात, साढ़े सात, सवा सात पे निकल जाना चाहिए। अगर साढ़े छः से लेकर सात रुपये पे भी बेच दें तो इट्स गुड, बहुत अच्छा प्रॉफिट है। छः रुपये का शेयर पचास पैसे दे तो नौ परसेंट बनता है सर, कमोबेश। आगे चलें जी, पीटीसीएल। पीटीसीएल के ऊपर भी हमारी ये राय है कि नौ रुपये इसका अच्छा लेवल है और ये इसने आज भी लगाया और मेरा ख्याल है कोई एक दो दिन पहले भी इसने लगाया था। आगे चलें जी, टेक्सटाइल में हम्म, निशात चुनिया कहाँ खड़ा है? नहीं ठीक है। टेक्सटाइल स्पिनिंग, हाय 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 हाय, चकवाल स्पिनिंग ने पंद्रह पैसे के ऊपर की क्लोजिंग दी है। चलो अच्छी बात है यार। हम्म, हम्म, ओके, वीविंग शीविंग, टोबैको, टोबैको में फंसे हैं यार, हमारा ये शेयर फंसा हुआ है, इसको देखेंगे क्या करना। ट्रांसपोर्ट सेक्टर की बात करें तो बहरहाल चीज़ों में कोई ख़ास कमी नहीं है, चीज़ें जो है वो अपनी जगह पर कायम हैं। ओके, बस जी आज के लिए सिर्फ इतना ही। दुआ में याद रखिएगा। अब कोशिश करेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं उनको डाइवर्सिफाई करने की तरफ हम जाने की कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह जाएंगे भी, जैसे जैसे हालात इजाज़त देंगे। खुश रहे, आबाद रहें। मार्केट के डाउनफॉल से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने पोर्टफोलियो की झाड़ पूछ कीजिए और अपने पोर्टफोलियो को भी डाइवर्सिफाई कीजिए। एक शेयर के साथ लटके रहने से पोर्टफोलियो हमेशा ख़राब होते हैं। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कीजिए, अपना पैसा इंजेक्ट कीजिए, उसकी तकसीम कीजिए, उसकी एक प्लानिंग बनाइए, कितना पैसा है, कितनी देर तक आपके पास है। अगर थोड़े थोड़े अरसे के लिए है तो स्टॉक मार्केट से दूर रहिए। अगर आपके पास कोई कमिटमेंट नहीं है तो फिर उस पैसे को ज़रूर स्टॉक मार्केट में लगाइए, आ, उसकी मैनेजमेंट कीजिए, किन शेयर्स में लगाना है, किन लेवल्स पर लगाना है। लेवल्स के ऊपर चीज़ बाय की हुई कभी भी आपको तंग नहीं करती। अल्लाह हाफिज़।